हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि uppsc ro aro के लिए इंपॉर्टेंट सीरीज चल रही है, ठीक है, uppsc ro aro के लिए। यहाँ पर दोस्तों आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को जो कहते हैं इम्पोर्टेंट स्कीम्स हैं, इम्पोर्टेंट स्कीम्स यहाँ पे कराने जा रहा हूँ, वो भी भारत सरकार के द्वारा। ये वीडियो आपके लिए दोस्तों यूपी पुलिस के लिए भी इंपॉर्टेंट है, आपके लिए, आपकी यूपीएसआई के लिए आएगी उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है, uppsc ro aro के लिए तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपको यहाँ पर योजनाओं से इससे बाहर कहीं नहीं आएगा। योजनाओं से अगर दो तीन क्वेश्चन आपको हर एक एग्जाम में, देखिए अगर स्टेट और सेंट्रल के दोनों मान लें यूपी में खासकर, तो आपको लगभग चार से पाँच क्वेश्चन केवल इसी इसी वीडियो के माध्यम से मिल जाएंगी, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ध्यान देना है अच्छे से और इन सब चीज़ों को अच्छे से याद कर लेना। दो तीन बार आप वीडियो देख लेंगे, आपको चीज़ें तैयार होंगी। यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है और जो भी आपके लिए महत्वपूर्ण होंगी उन्हें मैं आप बता दूंगा, ठीक है। यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पर देखिए पांच फ्लैगशिप योजनाओं के बारे में बात की गई है पीएम नरेंद्र मोदी की जी के द्वारा। आयुष्मान भारत आपने सुना होगा, ये कब स्टार्ट होती है? 2018 में स्टार्ट होती है, सितंबर 2018 में ये चालू होती है, ठीक है। आयुष्मान, इसे देखिए पीएम जय, इसका मतलब क्या है? आयुष्मान आपका जन आरोग्य योजना इसका पूरा नाम है, ठीक है। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, इसका फुल फॉर्म भी याद कीजिएगा, पीएम जे ए वाई दे देगा, ये आपको ध्यान देना है। ये जो है दुनिया की सबसे बड़ी स्वास्थ्य योजना है, भी आपको ध्यान देना है। इस योजना के तहत दस दशमलव सात चार करोड़ गरीबों और वंचित परिवारों को प्रति परिवार पाँच लाख रुपए का हेल्थ कवर दिया जा रहा है, ये भी आपको ध्यान देना है। ये देश की लगभग चालीस फीसदी आबादी को लाभान्वित करेगा, ये आपको ध्यान देना है। यहाँ पर कोर्ट से भी क्वेश्चन पूछ ले सकता है, दो तीन कथन दे देगा, पूछ लेगा कौन सही है कौन गलत है, इसलिए आपको जो जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट, ये ध्यान देना है आपको। इसी के दो दोस्तों आयुष्मान भारत के बाद एक आयुष्मान डिजिटल भारत अभियान भी आया था, ठीक है। ये आपको बता आपको बताना है किस वर्ष आया था, ये आपके लिए मैं पूछ रहा हूँ, आगे ये योजना आपको मिल जाएगी, लेकिन बता रहा हूँ इसे भी आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद आपको उज्ज्वला योजना जो कि 2016 में लॉन्च होती है, ठीक है। ये किस लिए लॉन्च होती है? ये आपका जो है एलपीजी सिलेंडर देने के लिए लॉन्च होती है, ये भी आपको ध्यान देना है, ठीक है। इसके तहत क्या हुआ है, जो गरीबी रेखा से नीचे है उनको एलपीजी सिलेंडर फ्री में दिए जाएंगे, ठीक है। इसमें पाँच करोड़ महिलाओं को लाभ देने का लक्ष्य रखा गया था। इस योजना को अप्रैल 2018 में और विस्तारित कर दिया गया और इसमें लाभार्थियों में सात और कैटेगरी की अनुसूचित जाति, जनजाति और वन घुमंतु महिलाओं को भी इसमें शामिल किया गया, यह ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ये उज्ज्वला योजना हो गई आपकी एलपीजी सिलेंडर से संबंधित है। इसके बाद जनधन योजना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। जनधन योजना भी कई बार आ चुकी है। ये आपकी 15 अगस्त 2014 का लॉन्च होती है। देखिए इनकी एग्जाम डेट याद कर लीजिएगा, देखिए जो मैं बता रहा हूँ पुरानी जरूर होंगे लेकिन फ्लैगशिप स्कीम से, इसलिए इनके आपको डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेगा कि पीएम जनधन योजना कब आई थी, ठीक। ये वित्तीय समावेशन के लिए आई है, फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए भी आपको ध्यान देना है।
ठीक है, इसके माध्यम से लोगों को दो जो है डीबीटी ट्रांसफ़र के लिए इसमें फ़ायदा होता है। इसी योजना के तहत जो गरीब लोग हैं उन्होंने खाते खुलवाए, जैसे आप देख सकते हैं लोगों के खातों में छात्रवृत्तियाँ हो गई, सब्सिडी हो गई, पेंशन, कोविड रिलीफ फंड को जनधन खातों में डायरेक्ट पहुंचाना इस, इसी कारण से संभव हो पाया था। इसके बाद देखिए कृषि सम्मान निधि बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी प्रधानमंत्री कृषि कृषि सम्मान निधि जो है इसके माध्यम से आपकी जो है क्या कहते हैं एक साल में छः हज़ार रुपये का वित्तीय लाभ दिया जाएगा, उन्हें आपको ध्यान देना है। और ये दो हज़ार रुपये तीन किस्त, दो हज़ार की तीन किस्तें बनाकर दी जाएंगी। ये 2019 के बजट में घोषणा की गई थी, ये भी आपको पता होना चाहिए। लेकिन ये पिछले समय से शुरू हुई थी, यानी 2019 के बजट में आई थी, लेकिन आपकी 2018 में ये स्टार्ट हुई थी, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। घोषणा 2019 में की गई थी और 2018 से इसे स्टार्ट किया गया था पिछ, पिछली वाली डेट से, ये आपको ध्यान देना है। क्यों स्टार्ट किया गया था? क्योंकि 2019 में चुनाव थे, भी आपको जानकारी होनी चाहिए। इसके बाद बीमा और पेंशन योजना की बात करते हैं। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये भी ये 2015 में लॉन्च हुई, ये आपको पता होना चाहिए। इसमें क्या था, इसमें जो गरीबों और वंचितों को इंश्योरेंस कवर के तहत इसमें लाया जाए, इस, इसलिए इसे लाया गया था। इसमें जो है 2 लाख रुपए तक का इंश्योरेंस कवर दिया जाएगा, जबकि सुरक्षा बीमा योजना में निधन, निधन या पूर्ण अपंगता पर 2 लाख रुपए और आंशिक अपंगता पर 1 लाख रुपए का कवर दिया जाएगा, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। अब देखिए ये केंद्र सरकार की योजना है। सबसे पहले हम कला और संस्कृति से संबंधित योजनाओं को देखेंगे, ठीक है। इसमें जो है सबसे पहले उड़ान योजना आती है। उड़ान योजना जो है ये किस लिए आती है ये आपको पता नहीं होना चाहिए। उड़े देश का आम नागरिक, इसका फुल फॉर्म ये उड़ान का, ठीक है, ये भी आपको ध्यान देना है। ये किस लिए आई थी? क्षेत्रीय कनेक्टिविटी योजना के पांचवें दौर की शुरुआत होती है, जिसके माध्यम से उड़े देश का आम नागरिक की योजना की शुरुआत की जाती है, ठीक। इस समय देखिए उड़ान 5.0 चल रहा है। उड़ान 5.0 जो है चल रहा है, ठीक है, ये आपको ध्यान देना है। इसमें जो है देखिए प्राथमिक और गैर प्राथमिक दोनों क्षेत्रों के लिए वायबिलिटी गैप फंडिंग वीजीएफ जिसे कहते हैं, इसे बढ़ाकर 600 किलोमीटर कर दिया गया है, ठीक है। इसमें और क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है, एयर इंपॉर्टेंट है आपके लिए, एयरलाइंस को रूट दिए जाने के 4 महीने के भीतर भी परिचालन शुरू होगा, इसमें शुरू करना होगा इसमें, ठीक है। रूट देने के बाद एयरलाइन को यदि रूट दे दिया जाता है तो उसे 4 महीने के अंदर परिचालन अपना शुरू करना है, ठीक है। आप इसमें यह ध्यान दीजिए उड़े देश का आम नागरिक किस साल योजना आती है, ये आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। आपको यहाँ पर यदि बात करते हैं उड़े देश का आम नागरिक की योजना कब आती है, उड़ान योजना की जो है दोस्तों डेट की बात करता हूँ मैं, तो यहाँ पर दोस्तों ये 2017 में लॉन्च होती है, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। इस योजना में हवाई अड्डों की एक सूची, इसमें आपको केवल देखिए ये उतना इंपॉर्टेंट है, आपको केवल ध्यान देना है इसका फुल फॉर्म, ठीक है, क्योंकि ये देखिए 5.0 चल रहा है, इसकी आपको डेटा याद करनी है। लॉन्च डेट 2017 में लॉन्च होती उड़ान योजना, ठीक है, इससे ज़्यादा और कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके बाद राष्ट्रीय रेल योजना है। राष्ट्रीय रेल योजना में क्या कहा, कहा गया है, यह योजना 2030 तक भविष्य के लिए तैयार रेलवे प्रणाली बनाने की है, यह आपको भविष्य के लिए तैयार, ये इसकी थीम है, ठीक है।
इसका उद्देश्य क्या है? परिचालन क्षमताओं और वाणिज्यिक नीति पहल दोनों के आधार पर रणनीति तैयार करने की बात कही जा रही है। इसमें क्या कहा जा, जा, जा रहा है? इसका विजन देखिए क्या है। विजन है क्षमता बुनियादी ढांचे का विकास करना और मांग के अनुसार रेल माल ढुलाई हिस्सेदारी को इसमें बढ़ाना है, यानी मालगाड़ियों को इसमें बढ़ाने की बात कही गई है। इसमें क्या 2050 तक मांग में आगामी वृद्धि को भी पूरा करेगा और माल ढुलाई में रेलवे की मॉडल हिस्सेदारी को पचास पैंतालीस प्रतिशत तक इसमें बढ़ाया जाएगा और इसे बनाए रखने का प्रयास किया जाएगा। ये इसकी चीज़ है, ठीक है। राष्ट्रीय रेल योजना की बात है 2030 तक के लिए, ये ध्यान दीजिए डेट। और क्या इंपॉर्टेंट है इस पे क्या है, देखिए ये आप देख सकते हैं मालगाड़ियों की औसत गति 50 किलोमीटर प्रति घंटा तक बढ़ाकर माल ढुलाई को समय तक समयबद्ध करना है, ये आपको ध्यान देना है। यहाँ पर देखिए ये इंपॉर्टेंट है, इसके तहत क्या है 2024 तक पूरे आपके इलेक्ट्रीफाइड यहाँ पर कर दिए जाएंगे रेल ट्रैक्स को, ये आपको ध्यान देना है। भीड़ भाड़ वाले वर्गों में मल्टी ट्रैकिंग दिल्ली हावड़ा दिल्ली मुंबई मार्गों पर 160 किलोमीटर, ये आपको ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। विजन 2024 लॉन्च किया गया है। इसमें नए समर्पित माल ढुलाई गलियारों की पहचान का जो कॉरिडोर आपको जानते हैं, फ्रेट कॉरिडोर जो बन रहे हैं, इनको भी ध्यान देना है। 100% विद्युतीकरण करना है और ये आपको ध्यान देना है समय समय पर ब्रेकअप के साथ आवश्यक पूंजी में कुल निवेश का आकलन करना, ये जरूरी है आपको ध्यान देना। राष्ट्रीय रेल योजना 2030 तक के लिए है। और यहाँ पे ध्यान देना पूरी इलेक्ट्रीफाइड कब तक करने की बात कही गई है, 2024 तक, ये आपको ध्यान देना दो हज़ार चौबीस आ चुका है। इसके बाद है पीएम ई बस सेवा योजना। इसके माध्यम से क्या है, पीएम ई बस जो है निजी कंपनियों की भागीदारी के माध्यम से और सार्वजनिक दोनों के भागीदारी से दस हज़ार इलेक्ट्रिक बसों के साथ शहरी बस संचालन के बढ़ाने के उद्देश्य से पीएम ई बस सेवा का उद्घाटन किया गया है 2023 में अगस्त में, ये आपको ध्यान देना है। पीएम ई बस सेवा का आधार क्या है, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के माध्यम से दस हज़ार इलेक्ट्रिक बसें शुरू करके शहरी बस संचालन को इसमें बढ़ावा देना है, जिससे प्रदूषण की कमी आए, ठीक है, ये आपको ध्यान देना है। इसके बाद देखिए इसकी लागत जो है आपको ध्यान सत्तावन हज़ार छः सौ तेरह करोड़ रुपए हैं। इसमें जो है केंद्र सरकार का योगदान बीस हज़ार करोड़ का रहेगा और बाकी जो है अलग अलग जो है जिस राज्य में होगी वो राज्य भी उसका हिस्सा देगी, आपको ध्यान देना है, ठीक। अब बात करते हैं अमृत भारत स्टेशन योजना की। अमृत भारत स्टेशन योजना की बात करते हैं तो 6 अगस्त 2023 को ये लॉन्च होती है, ठीक है। इसके माध्यम से ये आपको ध्यान देना है 508 रेलवे स्टेशनों के पुनर्विकास की आधारशिला इसमें रखी जाती है, आपको ध्यान देना है। इसके लिए जो बजट है चौबीस हज़ार चार सौ सत्तर करोड़ से अधिक है, ये आपको ध्यान देना है, लगभग चौबीस हज़ार चार सौ सत्तर करोड़ है। अमृत भारत योजना का लक्ष्य जो है देश भर में तेरह सौ नौ स्टेशनों का पुनर्विकास करना ही है, आपको ध्यान देना है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ये जो 508 लिखा हुआ है इसमें क्या ये देखिए यहाँ पर जो एक मिनट, ये जो 508 है देखिए यहाँ आधारशिला रखी गई है और यहाँ पर जो है तेरह सौ नौ स्टेशनों का पुनर्विकास करना है, आपको ध्यान, दोनों चीज़ें अलग अलग चीज़ें हैं यहाँ पर, ठीक है। स्टेशनों में और क्या चीज़ें यहाँ पर महत्वपूर्ण, इतनी चीज़ें हैं जो आपको ध्यान देनी है, ठीक।
यहाँ पर ये देखिए, ये आपको पता होना चाहिए, रेलवे नेटवर्क का लक्ष्य है 2030 तक नेट जीरो इमिशन के बारे में, ठीक है, यानी आपका कार्बन का उत्सर्जन जीरो होना चाहिए 2030 तक, ऐसा उनका कहना है, ठीक। और आगे हम बात करते हैं इसमें जो है, आगे देखिए आपका है नर्मदा परियोजना। नर्मदा परियोजना क्या है ये आपको ध्यान देना। 2023 15 जुलाई 2023 को, 15 जुलाई को आपको पता होना चाहिए विश्व कौशल युवा कौशल दिवस मनाया जाता है। इस दिन जो है नर्मदा परियोजना को कौशल विकास उद्यमिता राज्य मंत्री इन्होंने जो है पहले बैच को हरे झंडी दी। विदित हो कि यह प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना आपको पता होना चाहिए कि ये इसी का हिस्सा है। प्रधानमंत्री विकास कौशल कौशल विकास योजना के अंतर्गत ही नर्मदा परियोजना को लॉन्च किया गया है, ये आपको ध्यान देना है। अब प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना बताइए आप कब लॉन्च हुई थी, ठीक है, ये पुरानी है लेकिन आपको इसका कमेंट बॉक्स में आंसर देना है कब लॉन्च हुई थी, आपको ध्यान देना है। इतना बस आपको ध्यान देना है, इसके अलावा खास कुछ ध्यान नहीं देना है, ठीक है। इसमें ये ध्यान दे सकते हैं कश्मीर के छह जिले श्रीनगर, बारामूला, गांदरबल, बांदीपोरा, बड़गांव और अनंतगांव अनंतनाग के लगभग बाईस उम्मीदवारों ने नर्मदा शिल्प की कला में प्रशिक्षण प्राप्त किया है, ये भी आपको ध्यान देना है, ठीक है। विश्व युवा कौशल दिवस 2023 की थीम आपको ध्यान देना है, परिवर्तनकारी भविष्य के लिए शिक्षक, प्रशिक्षकों और युवाओं को कौशल बनाना है, कुशल बनाना है, यानी ठीक। नर्मदा शिल्प में क्या है, भेड़ के उनका प्रयोग करके गलीचे बनाना शामिल है। पारंपरिक बुनाई प्रक्रिया के विपरीत इन जटिल गलीचों को तैयार करने के लिए फेल्टिंग उपयोग, फेल्टिंग तकनीक है उसका उपयोग करना है, ये भी आपको ध्यान देना है, ठीक। इसके बाद है हरित राष्ट्रीय राजमार्ग गलियारा परियोजना, यह आपकी ग्रीन हाईवेज के निर्माण के लिए है, ठीक है। इसमें चार भारतीय राज्यों में ग्रीन नेशनल हाईवे कॉरिडोर परियोजना का निर्माण करना है इसके माध्यम से, ये आपको ध्यान देना। इसमें और ज़्यादा कुछ खास देने वाली बात नहीं है, इसे आप छोड़ भी सकते हैं। इसमें कार्बन फुटप्रिंट को कम करने की बात कही जा रही है और स्वच्छ भारत के बढ़ावा देने के लिए। मेरा गांव मेरी धरोहर, ये आपका इंपॉर्टेंट है, इसे किस मंत्रालय ने लॉन्च किया ये आपको ध्यान देना है। गृह मंत्री, केंद्रीय गृह मंत्री और सहकारिता मंत्री अमित शाह ने मेरे गांव नामक एक लॉन्च किया है। ये इसे संस्कृति मंत्रालय के द्वारा शुरू किया, किया गया है, ये आपको ध्यान देना है। इसका उद्देश्य क्या है, केंद्र शासित प्रदेश और राज्यों में लगभग 6.5 लाख गांवों का सांस्कृतिक मानचित्रण यहाँ पर करना है, ये आपको ध्यान देना है। इतनी चीज़ बस याद रखनी है। इसके बाद और क्या चीज़ें हैं और इससे इंपॉर्टेंट कुछ नहीं। इसके बाद अमृत धरोहर योजना बहुत इंपॉर्टेंट है। 2023-24 में अमृत धरोहर योजना के बारे में बात कही गई है। इसमें अगले तीन साल में इसे लागू किया जाएगा। इस योजना का उद्देश्य क्या है, आर्द्र भूमि जो वेटलैंड है इनका अधिकतम उपयोग को बढ़ावा देकर इनका संरक्षण भी करना है। यह योजना इको टूरिज्म और कार्बन स्टॉक को बढ़ाएगी और स्थानीय समुदायों को उनकी आय सृजन का भी माध्यम देगी, ये आपको ध्यान देना है। स्वदेश दर्शन 2.0, स्वदेश दर्शन पहली कब आई थी आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे, अपना गूगल में आप सर्च करेंगे आपको पता चलेगा। आप भी कुछ अपने तरफ से सहयोग करिए और आंसर देने का प्रयास करिए। इसका उद्देश्य क्या है, पर्यटन को आर्थिक विकास और रोजगार सृजन के मुख्य इंजन के रूप में स्थापित करना है स्वदेश दर्शन को।
ठीक है, इतना बस आपको ध्यान देना, इससे ज़्यादा कुछ नहीं, ये भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इसकी आप ये बस ध्यान दीजिए कि स्वदेश स्वदेश दर्शन योजना वन पॉइंट ज़ीरो जो पहली आई थी वो कब लॉन्च हुई थी, ये भी आपको ध्यान देना। मेक इन इंडिया बहुत ही इंपॉर्टेंट, पच्चीस सितंबर 2014 को ये लॉन्च होती है, इसका आपको ये बस याद देना है। और ये किस लिए थी, ये आपको ध्यान देना, निवेश को सुविधाजनक बनाने और नव प्रयोग को बढ़ावा देने के लिए था ये। अब देखिए और इसमें क्या है, अब देखिए यहाँ पर हम समाज कल्याण में आ गए। ठीक, समाज कल्याण में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, यह आपकी जो है नवंबर 2023 में प्रधानमंत्री जी ने देश के इक्यासी दशमलव तीन पाँच लाभार्थियों को जनवरी 2024 से पाँच वर्षों के लिए निःशुल्क अनाज मिलता रहेगा, ऐसा कहा गया है 2024 से 2029 तक। मुझे तो अच्छा नहीं लगता ये। देखिए देश को काबिल बनाना चाहिए, ना कि ऐसे फ्री चीज़ें देनी चाहिए। खाने की बात है ठीक है, लेकिन पाँच वर्षों के लिए इससे अच्छा आप पाँच वर्षों के लिए कोई अच्छी स्कीम जो उनके स्तर को ऊपर ले आए ज़्यादा बेहतर होती है, लेकिन ठीक है ये भी ज़रूरी है। इसके माध्यम से देखिए ये आपको ध्यान देना है। सबसे पहले इसकी शुरुआत कब होती है, कोरोना के समय में, जब 2020 में से प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना का स्टार्ट किया जाता है और इसे बढ़ाते ही लगातार चले जा रहे हैं भारत सरकार के द्वारा, और इसे 2024 से पाँच वर्ष के लिए निःशुल्क कर दिया गया, ये आपको ध्यान देना है। ठीक, इसके बाद देखिए इस ये किस के किस एक्ट के माध्यम से ये आया था, ये सब चीज़ें ये जो है आप देखते हैं ना, फ्री जो अनाज दिया जाता है, गेहूँ चावल, ये कब से स्टार्ट हुई थी आपको ध्यान देना है। एक एक्ट था राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013, उसी के माध्यम से इसे दिया जाता है। इस पर पाँच किलोग्राम मुफ्त खाद्यान्न प्रति व्यक्ति के हिसाब से दिया जाता है, ये आपको ध्यान देना है। इस योजना के प्रारंभ हो, होने के बाद से सरकार ने तीन दशमलव नौ लाख करोड़ रुपए की लागत से अपने केंद्रीय खरीद पूल से ग्यारह एक हज़ार एक सौ अठारह लाख मीट्रिक टन खाद्यान्न आवंटित किए। ये इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए खास, इतनी चीज़ बस आपको याद करना है। ठीक है, ये देखिए एन एफ एस ए है, ये आपको जो 2013 में आया था। ठीक, इसमें क्या था, ग्रामीण आबादी के पचहत्तर परसेंट में जो है क्या कहते हैं पचहत्तर परसेंट और शहरी आबादी के पचास प्रतिशत के को लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली के माध्यम से सब्सिडी वाले खाद्यान्न प्राप्त करने का अधिकार देता है। इसमें यह आपको ध्यान, ग्रामीण ग्रामीण आबादी के लगभग पचहत्तर परसेंट, शहरी में पचास प्रतिशत। ठीक, इसमें और आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं हो तो ना, ठीक है, इतनी चीज़ें पूछें, इतना अंदर घुस के भी नहीं आएगा इसमें आपके लिए। पीएम विश्वकर्मा योजना की बात करते हैं। पीएम विश्वकर्मा योजना की 2023 में स्टार्ट होती है। लाल जब आपके क्या कहते हैं 2023 के आपके 15 अगस्त के दिन प्रधानमंत्री मोदी ने यहाँ पर लाल किले से इसकी घोषणा की थी। 17 सितंबर 2023 को आती है, ये आपको डेट ध्यान देना, 17 सितंबर 2023। इस योजना का उद्देश्य क्या है, तो लोहार, सुनार, मिट्टी के बर्तन और बनाने वाले कुम्हार और बढ़ई और मूर्तिकला जैसे विभिन्न व्यवसायों में लगे पारंपरिक कारीगरों एवं शिल्पकारों के उत्थान के लिए बनाई गई योजना है ये। ठीक है, इसे केंद्रीय क्षेत्र योजना के रूप में लागू किया जाएगा, जो पूरी तरह से भारत सरकार द्वारा वित्त पोषित होगी। ये आपको ध्यान देना है, ये भारत सरकार द्वारा हंड्रेड परसेंट वित्त पोषित है। देखिए इसे कौन सा मंत्रालय लॉन्च कर रहा है? एमएसएमई मंत्रालय के माध्यम से इसे, ये इसका नोडल मंत्रालय है, ये आपको ध्यान देना है, ठीक। इसमें देखिए ये जो कारीगर हैं, शिल्पकार हैं, इनको एक प्रमाण पत्र दिया जाएगा, जिसके तहत इनके ये एक पहचान पत्र होगा इनका, ठीक है। इनमें इसमें शिल्पकार पाँच परसेंट रियायती ब्याज पर एक लाख रुपए तक का जो है आपका लोन ले सकते हैं और दो लाख रुपए दूसरी किस्त तक की संपार्श्विक मुक्त ऋण सहायता इसमें ले सकते हैं, पात्र होंगे उसके लिए, ठीक है। इसमें पाँच वर्षों के लिए, पाँच वित्तीय वर्षों के लिए तेरह हजार करोड़ रुपए का बजट आवंटित किया गया है इस योजना के लिए, ये भी आपको ध्यान देना है। यह योजना कौशल प्रशिक्षण के लिए पाँच सौ रुपये प्रतिदिन और आधुनिक उपकरणों की खरीद के लिए पंद्रह हजार रुपये का अनुदान प्रदान करेगी, ठीक, ये आपको ध्यान देना है। और यहाँ पर देखिए और क्या है, देखिए कारीगर के उत्थान के लिए भारत सरकार की अन्य योजनाएं क्या है? अंबेडकर हस्तशिल्प विकास योजना, मेगा क्लस्टर योजना, राष्ट्रीय हस्तशिल्प विकास कार्यक्रम, एक जिला एक उत्पाद, ओडीओपी जो आपको यूपी सरकार की पहले उसे भारत सरकार ने भी उसे अपनाया है, ठीक है, आत्मनिर्भर हस्तशिल्प योजना। इसका देखिए विवाद से विश्वास दो योजना, विवाद से विश्वास भी आपको पता होना चाहिए, ये भी आपके क्या कहते हैं बजट में घोषित किया गया था। विवाद से विश्वास पहली योजना थी जो कि आपके किससे संबंधित है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। ये विवाद से विश्वास दो दूसरा इसका स्टेप है, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है? उद्देश्य प्रक्रिया को सुव्यवस्थित करना और समय पर निपटान सुनिश्चित करते हुए व्यापार करने में आसानी को बढ़ावा देगा ये, ठीक है। यह एक स्वैच्छिक निपटान प्रणाली है इसमें, ठीक है। ये सब चीज़ें आपको ज़्यादा कुछ खास नहीं है, बस इतना आपको ध्यान देना है, ठीक है। विवाद से विश्वास किससे संबंधित, ये आपको इसका उद्देश्य बस आपको ध्यान देना है। इसके बाद और क्या चीज़ है जो आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाली है, ये है आपका पीएम स्वनिधि योजना, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। पीएम स्वनिधि योजना की बात करते हैं हम तो ये आपका स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर आत्मनिर्भर निधि है, ठीक है, आत्मनिर्भर निधि। इसका आपके क्या कहते हैं, किससे संबंधित, स्ट्रीट वेंडर से संबंधित, ये आपको ध्यान देना है। 2020 में इसे लॉन्च किया गया था 1 जून 2020 को, ये भी आपको ध्यान देना है। तीन वर्षों में स्ट्रीट वेंडर्स को छियालीस दशमलव पाँच चार लाख से अधिक सूक्ष्म कार्यशील पूंजी ऋण इसमें वितरित किए गए हैं। इस पर लगभग अब तक 40% का भुगतान किया जा चुका है। यह है केंद्र सरकार के आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय द्वारा वित्त पोषित, ये आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये किसके द्वारा वित्त पोषित है? शहरी कार्य मंत्रालय के द्वारा, ये आपको ध्यान देना, आवास एंड शहरी कार्य मंत्रालय के द्वारा। और इसमें कोई चीज़ इंपॉर्टेंट उतनी नहीं है, ठीक है। इस सिक्के में कोई भी स्ट्रीट वेंडर नहीं है, आपको ध्यान देना, ध्यान दे सकते हैं यदि। और यहाँ पे लगभग आप देख सकते हो उनचास दशमलव चार आठ लाख स्ट्रीट वेंडर्स हैं इसमें। स्वच्छ भारत, स्वच्छ भारत मिशन शहरी लॉन्च किया गया है, ठीक है। ये भी आपका शहरी मंत्रालय के द्वारा देश भर में भारत स्वच्छ भारत मिशन शहरी अर्बन को लॉन्च किया गया है। इसका ये दूसरे चरण में योजना निर्माण और कार्यान्वयन के मूल्यांकन तथा इसमें तेजी लाने के लिए कार्यशाला का योजना की बात कही जाएगी। 2014 में आपको पता है, दो, दो अक्टूबर 2014 को स्वच्छ भारत मिशन लॉन्च होता है, ठीक है। ये आपको ध्यान देना है, ये इंपॉर्टेंट है ज़्यादा, आपका डायरेक्ट देश इसमें पूछ, डायरेक्ट डेट इसमें पूछी जा सकती है। इसका उद्देश्य क्या है? पूरे भारत के शहरों और कस्बों को स्वच्छ एवं खुले से शौच मुक्त करना है, ठीक। 2022 में विश्व स्वास्थ्य संगठन और संयुक्त राष्ट्र बाल कोष द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार भारत में कुल आबादी के लगभग 70% लोग खुले में शौच करते हैं अभी भी। ये देखिए 2022 की रिपोर्ट है, 2014 में आई थी योजना स्वच्छ भारत मिशन। तो आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा इसमें है। यह अपने लक्ष्य हासिल करने में सफल रहा और 100% शहरी भारत को ओडीएफ घोषित किया है, ठीक। इसके बाद देखिए इसमें स्वच्छ भारत मिशन शहरी 2.0 2021 से 2026 के लिए है, ठीक। इसमें जो है देखिए ओडीएफ क्या, क्या किसे कहते हैं? ओडीएफ आपका नॉर्मल जो है क्या कहते हैं, ओडीएफ में शौचालय बनाने की बात कही जाती है। ओडीएफ यदि प्लस लग जाता है तो इसके साथ और साफ सफाई भी जुड़ जाती है। ओडीएफ जब आपका प्लस प्लस मिल जाता है तो इस पर गुणवत्ता का भी ध्यान दिया जाता है, ये आपको ध्यान देना। इसके तीन कैटेगरी हैं, लेकिन आपको इतना अंदर घुस के नहीं जाना है, लेकिन आपको ऐसे बता दिया मैंने। इसके बाद देखिए मतलब आपको ये पता हो कि प्लस प्लस क्यों लगा है, इसका अंतर क्या है, तो आपको ये ध्यान देना है। इसके बाद बात करते हैं दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी 2014 में लॉन्च होती है, ठीक है। इसे भी आपका ये आप देख सकते हैं आवास एवं शहरी गरीबी उपशमन मंत्रालय के द्वारा इसे लॉन्च किया जाता है, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है? कौशल विकास के माध्यम से स्थायी आजीविका के अवसरों को वृद्धि करने की इसमें बात कही गई है। यह एक केंद्र प्रायोजित योजना है, इसमें केंद्र और राज्यों के मध्य केंद्र 75% और आपका स्टेट जो है 25% का वित्त पोषण करेगा, ये आपको ध्यान देना है। और यदि पूर्वोत्तर राज्यों की बात करें जैसे असम है, त्रिपुरा है, मेघालय, ये सब चीज़ें हैं, इनकी बात करें तो 90 और 10 का अनुपात रहेगा। केंद्र सरकार 90% भुगतान करेगी, 10% आपके पूर्वोत्तर राज्य करेंगे, ठीक है। इस योजना के द्वारा भारत भर में 8.4 मिलियन से अधिक शहरी गरीब, गरीब महिलाओं को संगठित करने के साथ ही वर्ष 2023 तक 4000 से अधिक शहरों में 8,31,000 से अधिक स्वयं सहायता समूहों का निर्माण करना है इसके माध्यम से, ठीक। इसके बाद देखिए जे जे एम डिजिटल एकेडमी, आपका ये जे जे एम डिजिटल एकेडमी केंद्र सरकार की एक पहल है जिसका उद्देश्य डिजिटल प्रौद्योगिकी का उपयोग करके भारत में जल आपूर्ति क्षेत्र में क्रांति लाना है, ये आपको ध्यान देना है। जल जीवन मिशन की बात हो रही हो रही है, ठीक है। जल जीवन मिशन डिजिटल एकेडमी ये एक पहल है। 2023 को ये नई दिल्ली में नई दिल्ली में स्थापित की गई थी, ठीक है। इस अकादमी का लक्ष्य जो है पूरे देश में जल आपूर्ति पहल की दक्षता, दक्षता और प्रभावशीलता को बढ़ाने के लिए बात कही गई है यहाँ पर। इसके बाद सीड योजना है आपकी। सीड योजना का फुल फॉर्म आपको ध्यान देना है, scheme for economic empowerment of DNTs.
केंद्रीय समाज न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा इसमें आता है। इसमें है क्या, गैर अधिसूचित खानाबदोश और अर्ध घुमंतु समुदायों के कल्याण के लिए दो सोलह फरवरी 2022 को ये स्टार्ट की गई थी। इसका उद्देश्य क्या है, इन समुदायों के उम्मीदवारों के लिए अच्छी गुणवत्ता की कोचिंग प्रदान करने की बात कही गई है इसमें, ताकि वे चिकित्सा, इंजीनियरिंग, एमबीए जैसे विषयों में प्रवेश ले सकें। इसके बाद देखिए सांसद आदर्श ग्राम योजना की बात करते हैं। इसका कब ये शुरू हुई थी, 2014 में ये शुरू हुई थी, ठीक है, ये आपको ध्यान देना है। इसके माध्यम से 2025 तक देश के सभी एससी बाहुल्य गांवों को आदर्श ग्राम बनाने का लक्ष्य रखा गया है, ये आपको ध्यान देना है। इसकी वर्तमान संख्या अब सत्ताईस हजार है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान देना है। वर्ष 2009 में प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना के नाम से इसे शुरू किया गया था, ठीक, लेकिन इसकी शुरू का इस योजना का कार्य कब से शुरू हुआ है, 2014 से, ये भी आपको ध्यान देना है। इसके बाद अब जैसे शिक्षा की बात करते हैं, शिक्षा से संबंधित श्रेष्ठ योजना आती है। श्रेष्ठ योजना का फुल फॉर्म आपको ध्यान देना बहुत इंपॉर्टेंट है। Scheme for residential education for students in high schools in target areas, ये आपको ध्यान देना है। यह कार्यक्रम जो है आपका अनुसूचित जाति के छात्रों को उच्च गुणवत्ता वाली शिक्षा प्रदान करने को लेकर है, ठीक है। ये सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा लागू की गई, ये भी आपको ध्यान देना है, ठीक है। इसके बाद देखिए, और इसमें ज़्यादा कुछ खास उतना आपको याद नहीं रखना है, आपको केवल इतना बस याद रखना है, ठीक। इसमें पात्रता ध्यान दीजिएगा, जो एससी के छात्र जो वर्तमान शैक्षिक वर्ष 2021-22 में आठवीं और दसवीं की दक्षिण कक्षा में पढ़ रहे हैं, योजना का लाभ उठाने के लिए पात्र हैं, ठीक, ये भी आपको ध्यान देना है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो एनटीए है, ये नौवीं और ग्यारहवीं की कक्षा में प्रवेश के लिए इसका आयोजन कराएगी, ठीक, ये भी आपको ध्यान देना है। इसके बाद देखिए, ये अभी इंपॉर्टेंट है, पोषण भी पढ़ाई भी कार्यक्रम, ये आपका केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा इसे शुरुआत की जाती है। ये देश भर में जो है आंगनवाड़ी केंद्रों में प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा, early childhood care and education पर केंद्रित रहेगा, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। इसमें और कोई चीज़ उतनी महत्वपूर्ण, लेकिन इसके लिए ध्यान देना 600 करोड़ रुपए का बजट रखा गया है इसमें, ठीक है। इसके बाद प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, मैंने अभी पिछले बता दिया है इसे, ठीक है। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना को विस्तारित कर दिया गया है, 2023-24 से 2025-26 तक के लिए बढ़ा दिया गया है, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। इसकी शुरुआत 1 मई 2016 को, ये आपको ध्यान देना है, यूपी के बलिया से होती है, ये आपको ध्यान देना है। पीएम उज्ज्वला योजना की शुरुआत यहाँ से होती है, ये एलपीजी सिलेंडर से संबंधित है, ये भी आपको ध्यान देना है, ठीक। और इसमें उतना खास महत्वपूर्ण नहीं है। आगे लखपति दीदी योजना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। ये आपकी क्या कहते हैं, यहाँ पर देखिए सतहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के संबोधन में महिला स्वयं समूह सहायता समूहों के द्वारा यहाँ पर लखपति दीदी योजना का अनावरण किया जाता है प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा। इसमें उन्होंने क्या कहा है कि स्वयं सहायता समूहों के साथ सरकार के सहयोग पर जोर देते हुए गांव के दो करोड़ लखपति दीदी बनाने की इसमें बात कही गई है, लक्ष्य की बात कही। फिलहाल इन समूहों से दस करोड़ महिलाएं जुड़ी हुई हैं। पीएम ने बैंकिंग से लेकर स्वास्थ्य सेवा तक इन महिलाओं की विदित विविध भूमिकाओं पर प्रकाश डाला है। पीएम मोदी ने घोषणा की पंद्रह हजार महिला एसएचजी को ड्रोन संचालित करने और मरम्मत करने के लिए ऋण और प्रशिक्षण मिलेगा, जिससे ड्रोन की उड़ान में उनकी भागीदारी आसान हो जाएगी। ये भी आपको ध्यान देना है पॉइंट। अब इसे देखिए अश्व निधि योजना की बात करते हैं, परियोजना की। यह आपकी महिला बाल विकास मंत्रालय के द्वारा ही, विभाग के द्वारा शुरू की गई है। इस पे जो है ये 2018 में शुरू की गई थी, ये आपको ध्यान देना। 2023 में इसमें क्या है, यौन अपराध और गंभीर लिंग आधारित हिंसा के शिकार हुए 1400 पीड़ितों को कुल दस दशमलव एक सात करोड़ रुपए की अंतरिम वित्तीय राहत प्रदान की गई है इस पे। ठीक, इस पे इतना बस आपको ध्यान देना होगा। इसके बाद देखिए और क्या महत्वपूर्ण है आपके लिए। अब स्वास्थ्य की बात करते हैं हम इसमें। स्वास्थ्य की बात यदि करते हैं, यहाँ पर देखिए डिजिटल स्वास्थ्य प्रोत्साहन योजना आपकी आती है। डिजिटल स्वास्थ्य प्रोत्साहन योजना आपकी नेशनल हेल्थ अथॉरिटी ने आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के तहत अपनी डिजिटल स्वास्थ्य प्रोत्साहन योजना के विस्तार की इसमें घोषणा की गई है। ये 31 दिसंबर 2023 तक इसे बढ़ा दिया गया है। चार करोड़ रुपए तक के प्रोत्साहन की पेशकश इसमें की गई है। ये उतना आपका महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है। इसके बाद आप देखिए यहाँ पर जो है ये देखिए प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना ये और प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना और अटल पेंशन योजना कि इन तीनों के दोस्तों आठ साल पूरे हो गए, यानी आठ साल का मतलब आप बताइए कब ये लॉन्च हुई थी। 2000 आपका चौबीस चल रहा है, आठ साल पहले, यानी आपकी 2016 में ये तीनों योजनाएं आती हैं, ये आपको ध्यान देना है। इन योजनाओं से अब तक पचपन करोड़ रुपए, पचपन करोड़ लोग जुड़ चुके हैं। 2019 में 9 मई को प्रधानमंत्री इन तीनों योजनाओं की शुरुआत की थी, ठीक, 2019 में शुरुआत की गई थी। ये आपका जो है दोस्तों यहाँ पर देखिए अगर आठ साल पूरे हुए तो 2019 में नहीं, मिसप्रिंट है, ठीक है, 2016 में हुई थी इसकी शुरुआत। आगे इसमें और क्या महत्वपूर्ण, और इसमें कुछ खास महत्वपूर्ण नहीं है। इस पे देखिए आप ये देख सकते हैं P M J J B Y प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना की बात करते हैं तो एक साल की जीवन बीमा योजना है ये। किसी कारण से 1850 वर्ष का व्यक्ति है वो आपके क्या कहते हैं चार सौ छत्तीस रुपये सालाना की प्रीमियम जमा करेगा तो उसे दो लाख रुपए तक का जीवन बीमा मिलेगा, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। वहीं पर देखिए P M S B Y प्रधानमंत्री, ये आपका कहे संबंधित है, पी एम एस बी ये आपका है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, ठीक। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना की बात करते हैं, ये एक साल की दुर्घटना बीमा योजना है, ये आपको ध्यान देना है। देखिए ये आपकी जीवन ज्योति जीवन बीमा है, ये दुर्घटना बीमा योजना है, ये आपको ध्यान देना है। इसके माध्यम से 10 से 70 वर्ष के 10 से 70 वर्ष की व्यक्ति की इस योजना के अंदर कवर किया जाएगी। इसमें 20 रुपये प्रति वर्ष की प्रीमियम देना और 2 लाख रुपए तक का आपको कवर मिल जाएगा। आइए आपका अटल पेंशन योजना की बात करते हैं तो 18 से 40 आयु वर्ग तक आपको इसमें जो है रुपए देना है, ठीक है। इसमें आपको हर महीने या हर साल एक निश्चित रकम देनी पड़ती है और 60 साल बाद उन्हें पाँच हज़ार रुपये तक की पेंशन मिलेगी हर मंथ, ठीक। इसके बाद मिशन इंद्रधनुष टू पॉइंट ये फाइव पॉइंट जीरो है, आपकी स्टार्ट कर दीजिएगा, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। ये आपको ध्यान, इसमें 5 वर्ष तक के बच्चे शामिल हैं, जबकि पिछले अभियानों में केवल 2 वर्ष तक के बच्चों को शामिल किया गया था, ठीक है। ये टीकाकरण प्रोग्राम ये आपको ध्यान देना है। आयुष्मान भव अभियान की बात करते हैं तो ये आपकी सितंबर 2023 में इस अभियान को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया जी ने इसे लॉन्च किया है, ठीक है। इसमें क्या है, स्वास्थ्य योजनाओं को डिलीवरी में सुधार करने की इस पर बात कही गई है, ये भी आपको ध्यान देना है, ठीक। और इसमें इतनी चीज़ें महत्वपूर्ण नहीं है। जल जीवन मिशन बहुत इंपॉर्टेंट। जल जीवन मिशन की बात करते हैं तो जल जीवन मिशन आपकी कब स्टार्ट की गई थी? 2019 में जल जीवन मिशन की शुरुआत की गई थी, ये आपको ध्यान देना है। जिसका उद्देश्य 2024 तक ग्रामीण क्षेत्रों में सभी घरों में जल पहुंचाने की बात कही गई थी। इसमें ये आपको ध्यान देना है, ग्रामीण परिवार को प्रति व्यक्ति प्रतिदिन 55 लीटर प्रति व्यक्ति के हिसाब से इसमें आपूर्ति करने की बात कही गई थी, ये आपको ये पॉइंट ध्यान देना है। आयुष्मान आरोग्य मंदिर की बात करते हैं तो दोस्तों ये 2000 देखिए आयुष्मान भारत योजना 2018 में प्रारंभ होती है। इस योजना के तहत ये सब चीज़ें आपको मैंने बता दी हैं, ठीक है। आइए आपकी 25 नवंबर 2023 को लागू होती है। इसका जो देखिए आयुष्मान भारत स्वास्थ्य एवं कल्याण केंद्रों का नाम बदलकर यहाँ पर आयुष्मान आरोग्य मंदिर कर दिया गया है। देखिए प्रधान आयुष्मान भारत योजना आई थी, उसके माध्यम से जो केंद्र बनाए गए थे उन्हें भारत स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र कहा जाता था, उनका नाम बदलकर आयुष्मान आरोग्य मंदिर रख दिया गया है। ये आपको इतना बस ध्यान देना है। मिशन इंद्रधनुष ये देखिए दिसंबर 2014 में लॉन्च होती है, इसका 5.0 यानी पांचवा भाग चल रहा है इसमें, पांचवा, ठीक है। यहाँ पर यहाँ पर देखिए इसके माध्यम से अप्रैल 2021 तक छियानवे दशमलव आठ लाख गर्भवती महिलाओं और तीन दशमलव आठ छः करोड़ बच्चों का इसमें टीकाकरण किया जा चुका है, ये भी आपको ध्यान देना है। इसके बाद अटल वयो अभ्युदय योजना, ये आपकी वृद्धों से संबंधित है, वृद्धों के लिए ये स्कीम है, ठीक। ये आपकी जो है 2023 में इसकी शुरुआत की जाती है। इस योजना के अंतर्गत बुजुर्गों की बेहतर देखभाल के लिए वृद्धाश्रम इसमें खोले जाएंगे। अब पहले से चल रही योजना वयोश्री स्कीम भी अब इसी के अंदर विलय कर दी जाएगी, ये आपको ध्यान देना है। वयोश्री स्कीम थी जो कि इसी के अंदर विलय कर दी जाएगी। इसके माध्यम से 4 लाख से अधिक वृद्धों को इसका लाभ दिया जाएगा, ठीक, ये भी आपको ध्यान देना है। इस योजना के लिए 300 करोड़ रुपए का बजट रखा गया है। इसके बाद कृषि की बात करते हैं, विश्व की सबसे बड़ी अनाज भंडारण योजना है आपकी, इसमें आपको कुछ खास उतना ध्यान नहीं देना है, ठीक है।
इसमें उतना महत्वपूर्ण कुछ नहीं है आपके लिए, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं पीएम प्रणाम योजना की। पीएम प्रणाम योजना आपकी रासायनिक उर्वरकों से संबंधित है, ये आपको ध्यान देना है। और इसकी योजना की शुरुआत 2022 में लॉन्च किया गया था, इसे ये आपको ध्यान देना है। पीएम प्रणाम योजना किससे संबंधित है? रासायनिक उर्वरकों को कम करने से, इनके उपयोग की कमी लानी है। अग्निपथ योजना बहुत ही आपकी क्या कहते हैं लाइमलाइट में रही थी, 2022 में जो है इसकी शुरुआत की गई थी, ठीक है। यह देशभक्त व प्रेरित युवाओं को चार वर्ष की अवधि के लिए सशस्त्र बलों में सेवा करने की अनुमति देता है। इसके बाद इसमें जो है नई योजना के तहत यहाँ पे देखिए लगभग 45 से पचास पचास हज़ार सैनिकों की वार्षिक भर्ती की जाएगी और अधिकांश केवल इसमें सब चीज़ें हैं, ठीक है। और इस योजना के लिए सत्तर दशमलव पाँच से तेईस वर्ष के बीच के उम्मीदवार ही आवेदन कर सकते हैं। यह योजना केवल अधिकारी रैंक से नीचे के कर्मियों के लिए होगा, ठीक। भारत नेट परियोजना की बात करें, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये भी। भारत नेट परियोजना की बात यहाँ पे यदि करते हैं हम, भारत नेट परियोजना आप बताइए कब शुरू हुई थी, ठीक है। भारत नेट परियोजना की बात करते हैं तो आपकी दोस्तों 2015 में जहाँ तक स्टार्ट हुई थी, ठीक है। 2015 में भारत नेट योजना स्टार्ट हुई थी, बहुत ही बड़ी योजना है ये भी। ऑप्टिकल फाइबर के माध्यम से सबसे बड़ा ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट था, ठीक। इसमें जनधन खाता और मोबाइल के साथ साथ आधार जैसी ये सब चीज़ें से शुरू की गई थी, तो उसके लिए इंटरनेट भी तो पहुंचना चाहिए गाँव में, उसकी उसी में सुधार के लिए ये आपकी भारत नेट परियोजना शुरू की गई थी, ये आपको ध्यान देना है, ठीक। और इस पर कोई चीज़ें हैं जो महत्वपूर्ण है आपके लिए, इस पर और चीज़ें तो महत्वपूर्ण नहीं उतनी। भारत नेट परियोजना की बात करते हैं यहाँ पर देखिए, ये देखिए 2015 में शुरू की गई थी, ठीक है। जी ट्वेंटी की प्रति, प्रतिबद्धता के अनुरूप इसमें जो है डिजिटल इंडिया पहल और डिजिटल विभाजन को पाटने की जी ट्वेंटी की प्रतिबद्धता के अनुरूप है इसमें। इस पर ग्यारह सितंबर 2023 तक भारत नेट परियोजना ने छः लाख अंठावन हज़ार छः सौ पचासी किलोमीटर ऑप्टिकल फाइबर को है जो स्थापित कर दिया गया है, ठीक है। और इसके माध्यम से दो लाख दो हज़ार अट्ठाईस ग्राम पंचायतों को जोड़ दिया गया है सफलतापूर्वक, ठीक है। और काम भी लगातार चलता जा रहा है। और आगे यहाँ पर देखिए बात करते हैं प्रधानमंत्री आदि आदर्श ग्राम योजना, यह अगस्त 2022 में लॉन्च होती है। यह जनजातीय उपयोजना में पूरक के रूप में केंद्रीय सहायता प्रदान करने की बात करता है, ठीक है। राज्य सरकारों के प्रयासों को इसमें बल देना है। अमृत सरोवर योजना आपको ये आपके देश के प्रत्येक जिले में 75 जल निकायों का विकास और कायाकल्प करना है। इसे भारत सरकार द्वारा 24 अप्रैल 2022 को लॉन्च किया गया है, ठीक। गति शक्ति योजना की बात करते हैं तो अक्टूबर 2021 में आई थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट गति शक्ति। इसमें जो है समन्वित और अवसंरचना परियोजनाओं के निष्पादन हेतु तो ये एक महत्वाकांक्षी परियोजना है। इसके माध्यम से सभी गति शक्ति योजना में क्या है, इसके माध्यम से सभी डिपार्टमेंट जो है मिलकर किसी भी योजना को लॉन्च करेंगे, जिसके माध्यम से आप देखते हैं कि पता चलता है आपकी रोड बन जाती है, बाद में नाली बन रही है तो फोड़ कर उसे तोड़कर पता चलता है रोड बन गई आपकी पूरी, उसके बाद पानी की लाइन जानी हो तो पूरी रोड खोदी जाती है, तो उन सब में सुधार के लिए आपस में सामंजस्य बैठाकर काम किया जाएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा काम हो सके और नुकसान कम हो। पीएम मुद्रा योजना 2015 में लॉन्च होती है। इसमें जो है गैर कॉर्पोरेट और गैर सूक्ष्म उद्योगों और कृषि को 10 लाख रुपए तक का लोन देने की बात कही गई है। ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। इतना आपको जो है दोस्तों यहाँ पर तैयार करना है। ये चीज़ें आपके लिए हो गई, ये बस इतनी है, ये ख़त्म है। तो ये चीज़ें हैं, मुझे उम्मीद है आपको पसंद आई हो। यदि पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें।